नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि icds विभाग की तरफ से एक पत्र जारी किया गया है, जिस पत्र में anganbadi बहनों को एक आदेश आए हैं कि आप सभी anganbadi बहनों को 21 मार्च से लेकर 27 मार्च के बीच एक कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जिसका नाम है स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा। तो इस स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम में anganbadi बहनों को क्या-क्या करना है, इसके बारे में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। और जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि पिछले दिनों जनवरी महीने में 8 जनवरी से लेके 14 जनवरी के बीच जो कार्यक्रम होने वाला था, वो कार्यक्रम कोरोना के कारण पोस्टपोन्ड कर दिया गया था। तो वही कार्यक्रम फिर से यहाँ पे 21 मार्च से लेके 27 मार्च के बीच कार्यक्रम किया जाएगा। और आप लोग देख पा रहे होंगे कि poshan tracker ऐप में 12.4 का जो अपडेट आया है, जिसमें कि स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम का लोगो आपको होम पेज पे ही दिखाई दे रहा होगा। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए, हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं कि स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम में क्या-क्या करना है। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप सभी anganbadi बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, ताकि हमें मोटिवेट मिलती रहे और हम आपके लिए इस प्रकार से नए-नए वीडियोज़ लेके आते रहें। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। देखिए, ये जो कार्यक्रम होने वाला है स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा, वो कार्यक्रम पूरे भारत की anganbadi सेविकाओं सहायिकाओं को मिलकर इस कार्यक्रम को आ, पूरा करना है, जिसमें कि 0 से लेके 6 वर्ष के जितने भी बच्चे हैं उन सभी बच्चों का हाइट और वेट मापना है, चाहे वो आपके पोषक क्षेत्र के बच्चे हो या न हो, सभी बच्चों का, राज्य के सभी बच्चों का 0 से लेकर 6 वर्ष के का यहाँ पे हाइट और वेट मापा जाएगा और poshan tracker ऐप में ऐड किया जाएगा। तो देखिए, यहाँ पे icds विभाग की तरफ से ये लेटर आ चुका है, 9/3/2022 को जारी किया गया है और यहाँ पे संचिका संख्या है 1185। इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds निदेशालय बिहार पटना, सभी जिला पदाधिकारी बिहार पटना, यानी ये जो लेटर है वो बिहार के लिए जारी किया गया है। और देखिए, यहाँ पे जो इस लेटर का विषय दिया गया है, जिससे कि आप लोग को क्लियरली मालूम चल सके, दिनांक 21 मार्च से लेकर 27 मार्च 2022 तक स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा यानी कि एस बी बी एस के आयोजन के संबंध में ये लेटर जारी किया गया है। महाशय, उपयुक्त विषय एवं प्रासंगिक पत्र के संबंध में कहना है कि बच्चों के स्वास्थ्य एवं पोषण विषयों पर समुदाय के सक्रिय सहभागिता एवं जागरूकता हेतु महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा दिनांक 21 मार्च से लेकर 27 मार्च 2022 के बीच स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम का आयोजन निर्धारित किया गया है।
इस दौरान राज्य के सभी बच्चों का, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, राज्य के सभी बच्चों का वजन एवं ऊंचाई लंबाई माप कर poshan tracker ऐप में दर्ज किया जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं राज्य के सभी बच्चों, जैसा कि हमने आपको बताया कि चाहे वो आपके anganbadi केंद्र लाभुक हो या नहीं हो, उन सभी बच्चों का जो जीरो से लेकर छः वर्ष के बच्चे हैं उनका वजन एवं लंबाई मापा जाएगा और poshan tracker ऐप में इनका जो डाटा है वो दर्ज किया जाएगा। इस क्रम में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार के स्तर से दिनांक 11 मार्च 2022 को समय तीन बजे से लेकर पाँच बजे शाम में जूम लिंक द्वारा जिला स्तरीय पदाधिकारियों एवं poshan abhiyan टीम का प्रशिक्षण निर्धारित है। प्रशिक्षण हेतु online link WhatsApp and email के माध्यम से उपलब्ध करा दिया जाएगा। जैसे कि 11 मार्च को जिला स्तरीय जो पदाधिकारी हैं और जो poshan abhiyan के जो टीम है उन सभी को प्रशिक्षित किया जाएगा। अतः अनुरोध है कि स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा का सफल आयोजन कराया जाए। जैसे कि देख सकते हैं सभी जो वरीय अधिकारी हैं, चाहे सेविका सहायिका हो या poshan abhiyan की जो भी टीम है, सभी को मिलकर इस स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम को सफल बनाना है। तो आप लोग तैयार हो जाइए, 21 मार्च से लेकर 27 मार्च के बीच ये जो कार्यक्रम होने वाला है, जिसमें आप सभी को हिस्सा लेना है और इस कार्यक्रम को सफल बनाना है। और poshan tracker ऐप पर जो अभी लिंक नहीं खुल रहा है, जैसे कि जो लोगो दिया गया है कि जो जीरो से सिक्स वर्ष के बच्चे हैं आपके पोषक क्षेत्र के अलावा उनका वहाँ पे नाम कैसे ऐड करना है, तो जब 21 तारीख से ये आयोजन शुरू हो जाएगा तब से जो poshan tracker ऐप का वो लिंक है वो खुलने लगेगा और उसमें आप लोग बच्चों का जो नाम है वो एंट्री आप लोग कर पाएंगे। तो उम्मीद है आप सभी को आज की इस वीडियो से पूरी जानकारी मिल गई होगी कि स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा में क्या-क्या करना है। तो आप लोग को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अन्य anganbadi बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि उनको भी इस कार्यक्रम के बारे में जानकारी मिल सके। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।